Canon M50 Mark II versus Canon 200D Mark II 2022 चल रहा है फिर भी यह बहुत ही जादा searchable topic है मुझे ही हफता में कम से कम 3-4 DM आते हैं अभी भी यह दो cameras ऐसे हैं especially Canon में जो लोग सबसे ज़्यादा confused रहते हैं और शायद आप भी इन दोनों में से एक camera purchase कर रहे हो तभी आप इस वीडियो पर लैंड कर रहे हो यह आप आलेटी camera यूज़ कर रहे हो तो भी यह वीडियो आप ले उसफुल रह सकती है इस वीडियो में मैं कुछ ऐसे important points बताऊंगा जो कहीं लोग को अभी तक informed नहीं है कहीं लोग गलत समझते हैं और मेरा मान नहीं है सिरफ specification पर हम rely नहीं कर सकते हैं इसलिए मैं दोनों cameras लेके आया हूँ वीडियो पूरा देखना because अगर आप बीच में छोड़के जाओगे कुछ चीज़ें शायद आप misinformed होके जाओ तो इसलिए यह वीडियो एंड तक देखना क्यूंकि मैं ऐसे कुछ factors end में बताऊंगा जो इन दोनों में से एक camera की choice आप लें काफी ज़्यादा ज़रूरी बन है वही 200D Mark 2 का जो weight है हो 654 grams है तो लगबग लगबग 140 grams का difference है और वो जब हम shoot करते है तब difference पता लगता है because DSLR में का एक proper grip है और एक और चीज़ जब मैं size की बात करता हूं 200D Mark 2 अगर आप देखोगे मुझे proper DSLR वाला grip होता है न वो मिलता है बट वही अगर मैं M50 Mark 2 की बात करूं grip बहुत compact है चोटा है बाद स्टिल comfortable है अनलाइक फ्यूमेरलेस camera जो इस budget में अभी भी आते हैं grip अल्मुस्ट ख़तम सा हो गया है but I like M50 Mark 2 में वो चीज़ पहले से plan की गई थी जब से launch हुआ है इसका grip काफी अच्छा है बट अगर मैं compare करूं obviously grip के मामले में 280 Mark 2 जाद but anyways तो उस परफस के ले M50 जादा बेटर है क्यों because अगर आप kit lens के साथ भी देखोगे comparison तो definitely 200D Mark 2 kit lens के साथ थोड़ा सा जादा बलगी है but honestly इतना जादा difference है नहीं वेसके अब अगर मैं बात करूं दोनों के sensors की तो एचीज में clear करना चाहूंगा दोनों ही camera में almost same specifications है sensor से में दोनों के अंदर ही आपको मिलता है 24.1 Megapixel का Digic 8 processor जिसका focusing almost same है जिसकी जो ISO range है वो एकदम से में 100 से लेकर maximum 51,200 तक जाती है and even इन दोनों में ही आपको flip LCD screen मिलती है जो especially अगर आप vlogging करते हो है self videos बनाते हो है बहुत important factor है और दोनों ही आप adjust कर सकते हो best thing is touchscreen है और same size है दोनों क touch screen आप मान के चलोगी almost same है LCD 3-inch का अचा अब एक focus points के बारे में मुझे confusion clear करना है 200D Mark II में आपको 9 autofocus points मिलते हैं वो ही Canon M50 Mark II में जो आपको पढ़ने को मिलेगा वो है 3975 जो सुनने में बहुत ज्यादा लगते है वड़ मैं आपको actual difference बताता हूँ अगर आप 200D Mark II का LCD on कर द क्योंकि electronic viewfinder है आपको LCD ही दिख रहा है basically तो आप पूरे focus points का benefit उठा सकते हो DSLR में वो difference आजाता है कि अगर आपको ज़्यादा focus points जो cover कर रहे है उस पर shoot कर रहा है तो आपको LCD पर ही shoot करना पड़ेगा और outdoor में दिक्कत आ जाते है स्क्रीन हमें अच्छे से नहीं देख पाती तो अगर आप viewfinder में shoot कर रहे हो आपके पास सिरफ 9 focus points है to select from और वहां भी हम edges में focus नहीं कर पाते हैं पर यहां पर एक confusion है वो मैं आपको clear कर दूँ जो 3975 points है ना यह सारे selectable नहीं है यह group में काम करते हैं तो जो basically आप select जो कर सकते हो ना वो 143 है with selected lenses यहां with other lenses वो 99 है तो वो चीज़ आपको धियान दखना पड़ेगा यह मत समझना कि आपको 4000 selectable focus points मिल रहे हैं और स्टिल उनका जो combination है वो दोनों ही camera में आपको बढ़िया focus की speed देता है आप किसी भी edge to edge जाके focus कर सकते हो specially with the M50 mark अब अगर मैं image quality की बात कर करते हैं चाहिए वो daytime हो चाहिए evening time हो या low light situation और जो clarity और शापने से दोनों की ही similar है तो अगर आप photography के आप से देख रहे हो दोनों में आपको same result देखने को मिलेगा उसके बाद अगर हम flash photography की बात करें तो definitely दोनों में inbuilt flash है बट अगर आप comparison देखोगे तो 200D Mark 2 का physically देखने में जो flash का size that is bigger M50 का थोड़ा सा compact है थोड़ा नहीं I'll say it's almost half as compared to 200D Mark 2 I think वो camera को थोड़ा compact बनाने के इस तरीके से दिया गया है उसके बाद अगर हम उबर की side देखें दोनों camera's में आपको hot shoe भी मिलते हैं right hand side पे अगर हम जाते हैं तो M50 Mark 2 में क्या है जो shutter button है उसके साथ ही आपको wheel दिया गया है तो अगर आप साथ ही साथ setting change करना चाहते हो तो क्या ही कि थोड़ा जो आपका grip बनता है ना camera में जब आप हाथ में पकड़ रहे हो camera को और फिर आप shutter button से भी shoot कर रहे हो तो आपको second finger का ज़रूरा नहीं पड़ेगा thumb का to adjust है आप अपने first finger से यह wheel भी ह कर सकते हो और फिट shutter button को भी आप easily click कर सकते हो तो ही 200 में गया है कि यह जो scroll है या लग से ऊपर दिया गया है और shutter button थोड़ा आ गया है राइट में flash, left में AF-MF, 200D Mark II में कहीं लिखा नहीं हुआ तो अगर आप नेया camera ले रहे हो थोड़े से आप confused हो सकते हो मेरे हिसाब से 200D Mark II is like आपको दोनों हाथ यूज़ करने पड़ेंगे अगर आपको menu info भी यूज़ करना है और right side के button भी यूज़ करने है वर M50 Mark II में क्या है कि right hand side में सारे button दिया गया है तो left side में आपको कुछ use ही नहीं करना पड़े है तो it's like one hand camera में एक हाथ से सारे button select कर सकता हूं, dial change कर सकता हूं, सब कुछ right side है, even top left में भी कोई button नहीं दिया गया है talking about the camera batteries, यहां पर थोड़ा सा difference आता है, M50 Mark II में थोड़ी छोटी बैटरी है which is 875 mAh और 200D Mark II में है 1040 mAh की अगर मैं practically बात करूं जब हम shoot करते हैं photos और videos तो honestly difference है, जो DSLR का battery consumption है वो कम है M50 का थोड़ा जादा है, तो आप यह समझ सकते हो, अगर मैं इससे 600 photos लेता हूं, तो वो ही M50 में 300-300 photos ले पाऊंगा और अगर मैं वीडियो की बात करो, यहां पर भी difference है तो अगर एक battery में इससे काम हो रहा है, M50 के लिए मुझे दो batteries चाहिए होगी, अब थोड़े से differences की बात करते हैं, और सबसे बड़ा difference जो आपको दिखेगा ना, वो है viewfinder में, because DSLR में वो ही traditional optical viewfinder है, M50 में, because it's a mirrorless camera, इसके अंदर electronic viewfinder, अब इसका difference कहा है, मैं आपको असान ब viewfinder से देखते हो, तो basically, जो हमारी आँकों को दिख रहा है, वो ही हमारा camera देख रहा है, और जब आप settings करोगे, आप live viewfinder में नहीं देख पाऊगे, कि अगर आप shutter speed या aperture चेंज कर रहा है, तो exposure के आएगा, जब आप photo कीचो में, उसके बाद ही आपको दिख पाएगा, M50 Mark II मे ऐसा नहीं है, जो भी आप settings कर रहे हो, live viewfinder में देख सकते हो, कि हाँ photo dark आ रही है, bright आ रही है, आपको click करने से पहले दिख जाएगा, यह mirrorless का बहुत बड़ा फायदा है, DSLR में भी हो सकते है, उसके लिए आपको live view on करना पड़ेगा, बट वो मैं suggest नहीं करूँगा, because उसक आप सेलेक्शन बना सकते हो, मेरे लिए, जो बहुत है, I'm a mirrorless user, M50 एक थोड़ा सा better choice बन जाता है, अब एक और बहुत important difference है, और वो है frames per second का, यहाँ पी भी मैं कुछ चीज़ करना चाहूँगा, Canon claims की 200D Mark II में 5 FPS मिलता है, M50 में 10 FPS मिलता है, but it's actually good, M50 में जादा है, पर यह जाते हो, तो 7.2, 7.3 है, मानलो 7 FPS आपको मिलेगा, which is still better than 200D Mark II, तो अगर आप sports, action, कुछ भी ऐसा शूट करते हो, जहाँ आपको एक second में multiple photos चाहिए, burst mode पर शूट करना है, तो वहाँ भी M50 Mark II would be a better option, अच्छा, तो अब बात करते हैं कि M50 Mark II or 200D Mark II की video performance में क्या फरत है, तो कुछ चीज़ें मैं आपको पता दूँ, almost बहुत similarities है, मतलब आप 4K 24 FPS तक शूट कर सकते हो, 1080p में 60 FPS पर शूट कर सकते हो, दोनों के format same है, resolution almost option same है, 200D Mark II में however, मुझे जो में पास unit है, I could see 1080p में 24 FPS missing है, तो अगर आपको 24 पर ही शूट करना है, वो आपको M50 Mark II में मिलेगा, बट उसके इलावा, दोनों में almost same options मिलते हैं, बट अगर आपको slow mo shoot करना है, तो M50 Mark II में slow motion mode है, जहां पर आप 120 FPS पर shoot कर सकते हो, बट वो 720p resolution पर है, तो अगर आप 720p use कर सकते हो, then it's good, आप slow motion shoot कर सकते हो, बट आज के time में 1080p is a minimum requirement, मेरे इसा आप से, उसके बाद M50 Mark II में एक और आपको benefit मिलता है, अगर आप इस तरीकी से vertical video shoot करते हो, जो आजकल हर platform shoot कर रहे हैं, और इसलिए मैं वीडियो पर मनावरू हूँ हूँ, because 2022 में बहुत चीज़ें चेंज होगी है, vertical videos की बहुत requirement है, M50 Mark II में straight out of camera, आपको vertical format में मिलता है, 200D Mark II में अगर आप vertical shoot करोगे, वो straight out of camera vertical नहीं होगा, आपको editing में जागे करना पड़ेगा, तो अगर आपको just shoot करना है, और instantly reels डाल दिया है, YouTube के upload करना है, M50 तो वो आपको दे देता है, और एक practical difference में आपको बताता हूँ, कि देखो, all the दोनों में ही record के button है, कि आप प्रेस करके recording कर सकते हो, but M50 Mark II में य red dot दिया गया, जिसको press करके मैं record और stop कर सकता हूँ, और मेरे लिए बहुत easy हो जाता है, बार बार ऐसे देखके, फिर button change करोगे, फिर ऐसे, तो थोड़ा सा distraction हो जाता है, तो screen पर दिया गया है, तो आप easily बो चीज़ कर सकते हो, और ये एक M50 में है, थोड़ा सा better feature मुझे ल eye focus में रहनी चाहिए, और यहां पर मैं आपको एक comparison दिखाऊँगा, जहां पर मैं दोनों cameras का side by side, आपको focus tracking दिखाऊँगा, so that you can judge, कि इन दोनों में वैसे तो similarity है, बट फिर भी आप देख लो, तो अब यहां पर आप sample देखे रहो, this is a side by side comparison, left में 200D Mark II, right में M50 है, और मैं को track कर रहा है, वो ही M50 Mark II काफी distance तक eye को track कर रहा है, बट जब मैं आउटपूट देखा था, तो इतना ज़्यादा difference है, just that आपको देखने में थोड़ा satisfaction मिल जाता है, बट हाँ, अगर मैं बात करूँ कि जब मैं frame से बाहर जा रहा था, और वापिस अंदर आ रहा था, चाह अब एक बहुत बड़ा difference, जो काफी लोग मिस कर जाते हैं, वो है kit lens का, तो अब जब भी अगर यह पहला camera लोगे, obviously आप यह kit lens खरीद होगे, उसके साथ ही आप camera लोगे, अब एक बहुत major difference है कि जो 200 में आपको kit lens मिलता है, वो 18-55 है, तो 18 wide end है, 55 is stallion, जहाँ आप जूम कर के photo ले सकते हो, however, M52 में lens है, वो थोड़ा सा difference है, अब इसका widest end है, वो 15 mm है, और यह जो difference है, यह आपको पता लगेगा, जब आप wide angle shoot करते हो, landscape photography करते हो, या फिर, specially अगर आप vlogging कर रहे हो, तो 3 mm का भी जो difference है, मैं आपको यहाँ पे side-by-side comparison दिखा दूँग, आप देख सक जाता है, तो यहाँ, जो M50 Mark II का lens है, that is only till 45 mm, और 200D Mark II का 55 mm तक है, तो यह आपको देखना पड़ेगा, अगर आप ultra wide जादा shoot करते हो, तो M50 Mark II का kit lens है, वो better option है, मेरे हिसाब से, अगर आपको telly end पे जादा shoot करना है, तो 200D Mark II का kit lens, but otherwise, I am sure, आप एक time पर आके upgrade तो करोगे, और वहाँ पे ही एक और बहुत major difference आजाता है, वो है lens mount और उसके बारे में थोड़ी बात करते हैं, तो सबसे पहले अगर मैं 200D Mark II की बात करों, इसका जो mount है, वो EFS mount है, मतलब आप जो भी lens ले रहे हो, DSLR की lenses और आप इसमें use कर सकते हो, चाहे वो EF-O या EFS दोनों lenses आप लगा सकते हो, तो बीच में हमें कुछ adapter नहीं लगाना परता, बट वही अगर मैं M50 Mark II की बात करों, इसका जो dedicated mount है, that is EF-M mount, जो अलग से mirrorless के लिए mount है, और वो भी crop body के लिए, अब यहाँ पर एक चीज आपको, मैं हमीशा suggest करता हूँ, जो लोग में इसे बूचते हैं, देखो, यह एक बहुत selected lenses आते हैं, इस mount में, और आपके पास एक बहुत अच्छी option है कि आप इसका adapter ले सकते हो, जो EF-M to EF adapter आता है, जिसमें आप कोई भी lens जो EFS या EF mount गया है, DSLR लाइनप के वो आप इस camera में लगा सकते हो, तो अगर आप adapter में इन्वेस्ट करना चाहत इसाब बिल्कुल भी नहीं है, मैंने खोड ट्राइ किया हुगा है, और मुझे यह भी लगता है कि EF-M mount के अब जो lenses है, मैंने पिछले कुछ time में, कुछ महीनों में, कोई नया launch देखा नहीं है, तो I still believe EF lenses भी बहुत कम होंगे, इस majorly now RF mount, जो अभी आप RF mount में जो भी camera announcements देख रहे हो, R7, R10 उसकी तरफ जादा focus किया जाएगा, but still I think adapter लेके lens use करना is a better option, तो यह था मेरा comparison Canon M50 Mark II और 200D Mark II अगर मैं इसको summarize करो, देखो दोनों अपने आप में काफी बढ़िया cameras है, 200D Mark II मैं किने suggest करोंगा, यह उनके लिए है, जिनने सिरफ photography करना है, जिने यह solar वाला field चाहिए, आपको optical viewfinder चाहिए, आपको just photos लेनी है, 200D Mark II अभी भी काफी अच्छा option है, क्योंकि इसमें latest features like eye autofocus आपको मिलता है, but अगर मैं M50 Mark II की बात करूं, I think 80% audience को मैं यह suggest कर सकता हूं, क्योंकि यह एक hybrid camera है, इससे आप बढ़िया photos ले सकते हो, बढ़िया videos निकाल सकते हो, especially vertical videos, autofocus points जादा हैं, आप कहीं भी touch करके, focus करके photos ले सकते हो, and all in all, काफी compact camera है, तो मेरे हिसाब से, this is my go-to option, बागी आप कमेंट करके बताना, आप इन दोनों में से कौन सा camera juice करोगे है, already अगर आप उसकर रहे हो, तो आप अपने experience बता सकते हो, I'll see you in the next video, तर तक take care and keep clicking.